हेलो दोस्तों, welcome back to tips dot com. मैं हूं आपका अपना अकाउंटिंग दोस्त सरबजीत सिंह। सो चलिए कंटिन्यू करते हैं अपने अकाउंट्स के ट्यूशन को, जिसका आज है डे नंबर 60। तो चलिए आगे समझ लेते हैं हम when partners decide not to alter the figures of assets and liabilities. अब इस टॉपिक में क्या है, जो प्रीवियस टॉपिक से एकदम ऑपोजिट है। इसमें हम कोई भी एसेट या फिर कोई भी लायबिलिटी का बैलेंस नहीं छेड़ेंगे Balance Sheet में, जो है वैसे ही न्यू फर्म की भी Balance Sheet बन जाएगी। लेकिन जो भी एडजस्टमेंट बनती है वो करेंगे Partners कैपिटल अकाउंट या फिर करंट अकाउंट के थ्रू। ओके, मींस अगर कोई चेंज आया है, एसेट की वैल्यू इंक्रीज हुई है और किसी एसेट की डिक्रीज हुई है, कोई लायबिलिटी इंक्रीज हुई है, कोई लायबिलिटी डिक्रीज हुई है, उन सब का नेट शेल निकाल कर जो भी नेट आया उसका जो भी गेनिंग और सेक्रीफाइसिंग होगा ना, वो शेयर की एडजस्टमेंट डालेंगे, लाइक अ गुडविल या फिर हमारे रिजर्व की हमने डाली थी। जैसे बुक्स में हम एसेट्स की वैल्यू चेंज नहीं करेंगे, जस्ट इफेक्ट ही डालेंगे capital to capital account. Okay, अब जब भी Partner डिसाइड कर लेते हैं कि हमने अपनी बुक्स अल्टर नहीं करनी है, तो उस केस में हम क्या करते हैं, एक स्टेटमेंट प्रिपेयर करते हैं रादर देन Revaluation Account. ठीक है, अ, पिछले टॉपिक में हमने प्रिपेयर किया था Revaluation Account, उसमें हमने इंक्रीज और डिक्रीज इन एसेट्स, लायबिलिटी वगैरह का अमाउंट डालकर नेट इफेक्ट जो निकला था उसको हमने कैपिटल अकाउंट को डाला था। लेकिन जो एसेट्स एंड लायबिलिटीज़ है उनकी वैल्यू भी चेंज कर दी थी बुक्स में। लेकिन इसमें क्या होगा, हम एक छोटी सी स्टेटमेंट प्रिपेयर कर लेंगे और उसका जो नेट शेल निकलेगा उसको हम, अ, कैपिटल थ्रू के अकाउंट ही एडजस्ट करेंगे, कोई Revaluation Account वगैरह नहीं बनेगा इस टॉपिक में। ओके, तो चलिए समझ लेते हैं कि नेट इफेक्ट रिकॉर्ड करने के लिए बुक्स में जो हमने एडजस्टमेंट जर्नल एंट्री डालनी है उसकी अमाउंट की कैलकुलेशन करने के लिए जो स्टेटमेंट प्रिपेयर होनी है पहले वो बनाकर देख लेते हैं, और मैं वन बाय वन उसकी हर एक आइटम आपको समझा देता हूँ कैसे वो ट्रीट करना है। ओके, तो लिखिए सबसे पहले the net effect of revaluation of assets and reassessment of liability is calculated as follow. Okay, सबसे पहले लिख लीजिए आप increase in the value of assets. अब उसमें ही हम ऐड और लेस कर देंगे बाकी की आइटम्स। ऐड क्या क्या होगा, decrease in the amount of liability and add होगा unrecorded asset bought into books. कोई unrecorded एसेट्स आए हैं वो बुक्स में लेकर आने हैं, और जहाँ फिर होगा लास्ट में add decrease in the amount of provision, वो लायबिलिटी के अंदर ही आ जाता है वैसे भी। ओके।
और लेस वाली आइटम्स आ जाएगी हमारी increase in the amount of liabilities, और लेस हो जाएगा decrease in the value of assets, और लेस हो जाएगा unrecorded liabilities brought into books, और लेस हो जाएगा creations of new provisions. Okay, अब ये प्लस वाली आइटम प्लस करके माइनस वाली आइटम का भी टोटल लगा के उसमें से सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमारे पास जो नेट इफेक्ट निकलेगा, पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो, पॉजिटिव है तो मीन्स प्रॉफिट, नेगेटिव है तो मीन्स लॉस है, जो भी हो उसी हिसाब से उसका ट्रीटमेंट हम कर देंगे। कैसे करेंगे वो ट्रीटमेंट? हमारे पास उसकी है जर्नल एंट्रीज। तो अगर तो हमारा प्रॉफिट या फिर किसको हम गेन बोलते हैं वो निकल रहा है तो तब हमारी जर्नल एंट्री आ जाएगी। उस केस में क्या, gaining partners capital account debit to sacrificing partners capital account. Okay, amount कैसे निकालोगे? गेनिंग Partner का अमाउंट निकल जाएगा, नेट इफेक्ट के अमाउंट को मल्टीप्लाई करोगे आप गेनिंग शेयर्स के साथ, जितना भी शेयर उसने गेन किया है। सेम ही सैक्रिफाइसिंग Partner का कैसे निकलेगा? नेट इफेक्ट का जो अमाउंट निकला है हमारा, अ, वो उसको मल्टीप्लाई करेंगे शेयर जो सैक्रिफाइस्ड किया है उस Partner ने। ओके, और इसकी हम छोटी सी नरेशन लिख देंगे। अ, नरेशन हमारी बन जाएगी being adjustment of revaluation of assets and reassessment of liability made. और सेकंड केस हमारा बन जाता है if net effect is a loss, negative value आ रही है आपकी तो लॉस आ रहा है, तो उस केस में एंट्री ऑपोजिट हो जाएगी, sacrificing partners capital account debit to gaining partner capital account. Amount same वैसे ही कैलकुलेट होगा, net effect multiply by sacrificed share, या फिर गेनिंग का निकल जाएगा net effect amount multiply by, uh, gained share. Okay, तो इसकी हमारी नरेशन आ जाएगी, uh, being adjustment of revaluation of assets and reassessment of liabilities made.
तो चलिए प्रैक्टिकली समझने के लिए इसकी एक इलस्ट्रेशन कर लेते हैं। एक ही इलस्ट्रेशन है बुक में, illustration number 18, value of assets and liability are not altered. क्या लिखा है इलस्ट्रेशन में? The following is the balance sheet of XYZ as at 31st March 2023. They have been shared profit in four is to three is to three ratio, which has been changed with effect from 1st April 2023. The new ratio will be two is to two is to one. Okay, balance sheet दी हुई है आपको और, अ, लिखा हुआ है एंड में the following revaluation were made. Stock is increased by 12,000. Provision for doubtful debt is required 2,000. Machinery is decreased by 12,000. Creditor have been reduced to 32,000.
तो सिंपल सा ही है। तो चलिए पहले सोल्यूशन करते हैं, स्टेटमेंट प्रिपेयर कर लेते हैं। लिखिए calculation of net effect of revaluations, amount का कॉलम बना लीजिए एक, और सबसे पहले लिखिए इंक्रीज इन स्टॉक 12,000 और उसमें ऐड कर दीजिए डिक्रीज इन क्रेडिटर, वो कितना हुआ है 40,000 के थे, अब 32,000 के रह गए हैं, फ़ायदा हुआ ना 8,000 का, ठीक है। तो टोटल आ गया जी 20,000। अब उसमें से लेस कर दीजिए डिक्रीज इन Machinery, वो हुई है 12,000, और लेस कर दीजिए Provision for doubtful debt, वो है 2,000। प्रॉफिट ऑन रीवैल्यूएशन हमारा निकला है नेट इफेक्ट कितना, 6,000 रुपीज़। ओके, अब नेट इफेक्ट को रिकॉर्ड करने के लिए हम, अ, कैलकुलेट कर लेते हैं सैक्रिफाइस और गेनिंग ratio को। तो सबसे पहले हम कैलकुलेट करेंगे एक्स की। फॉर्मूला क्या होता है हमारा, old ratio minus new ratio. तो एक्स सैक्रिफाइस और गेनिंग इज इक्वल टू आ जाएगा, अ, उसके हमारे पास है ओल्ड ratio है फोर अपॉन टेन माइनस कर दीजिए टू अपॉन फाइव, तो टेन हमने एलसीएम ले लिया, फोर माइनस फोर आ गया, तो ये माइनस करके ज़ीरो आ गया, तो नील चेंज आया एक्स का। तो अब ऐसे ही वाई का भी कैलकुलेट कर लेंगे। वाई का बन जाएगा हमारे पास ओल्ड शेयर है थ्री बाई टेन और माइनस कर दीजिए उसमें से टू बाई फाइव, तो एलसीएम ले लीजिए टेन, थ्री माइनस फोर हुआ तो ये minus ten minus one by ten इसका आ गया गेन। ओके, माइनस में है तो गेन आया ना। तो सेम वे कैलकुलेट कर लेंगे जेड का। जेड का ओल्ड शेयर है हमारे पास थ्री बाई टेन और न्यू शेयर है वन बाई फाइव। आपस से सब्ट्रैक्ट किया, एलसीएम लिया टेन, थ्री माइनस टू हो गया, तो ये निकला पॉजिटिव वन बाई टेन। ओके, ये निकल गया हमारा सैक्रिफाइस। जेड कर रहा है सैक्रिफाइस, वाई कर रहा है गेन, एक्स का कुछ नहीं है, तो उन दोनों की हम जनरल एंट्री डाल देंगे। जर्नल का फॉर्मेट ड्रॉ कर लीजिए, एंट्री बन जाएगी Y's capital account debit to Z's capital account. Sacrifice partner को क्रेडिट करना है ना, ठीक है। 6000 नेट इफेक्ट है और गेन और सैक्रिफाइस कितना है वन बाय टेन, तो सिक्स हंड्रेड सिक्स हंड्रेड अमाउंट निकल गया। ओके, नरेशन आ जाएगी being adjustment of revaluation made. Okay, चलिए नेक्स्ट कर लेते हैं हम illustration number 19, revaluation account, balance sheet and general reserve का कॉन्सेप्ट है इसमें। जी आपका कंप्लीट क्वेश्चन आ जाएगा, सारे के सारे कॉन्सेप्ट कोशिश करेंगे वो कवर करने की। अब तो क्या लिखा हुआ है इलस्ट्रेशन में, R S and T are partners in three is to two is to one ratio. They have decided to share the future profit in two is to two to one ratio in future. Their balance sheet as on 31st March 2023 was as follow. Balance sheet दी हुई है आपको और लिखा है on this day the following revaluation are made. Stock is increased by 20%, provision is decreased to 500.
टू लिखा हुआ है, ध्यान में रखना, ठीक है। Investment are valued at 31,000, wages unrecorded are 1,500, machinery is increased by 3,000. Partner decide not to close general reserve account. You are required to mm, pass journal entries, prepare revaluation account, draw revised balance sheet. Okay. तो कंप्लीट क्वेश्चन है, Balance Sheet भी बनवानी है, Revaluation Account भी बनाना है और आपने जर्नल एंट्रीज भी रिकॉर्ड करनी है बुक्स में। तो चलिए फिर करते हैं स्टार्ट। अब स्टॉक हमारा बढ़ रहा है, Provision हमारी कम हो रही है, इन्वेस्टमेंट भी बढ़ रही है, थर्टी फर्स्ट 31,000 हो गई है, है पहले थी 27,000, ठीक है, और Machinery भी इंक्रीज़ हो रही है। तीनों के तीनों एसेट्स हमारे बढ़ रहे हैं, तो जर्नल एंट्री एक साथ ही डाल देते हैं तीनों की। तो जर्नल का फॉर्मेट ड्रॉ कर लीजिए और लिखिए डेट के कॉलम में मार्च 31 2023। तो हमारी जर्नल एंट्री आ जाएगी stock account debit, investment account debit, machinery account debit to revaluation account. Stock हमारा इंक्रीज हुआ 20% से, स्टॉक है हमारे पास 25,000, मल्टीप्लाई किया 20% से तो ये बन गया 5,000। इन्वेस्टमेंट हमारी बढ़ी है 31,000 हो गई है, अब पहले थी 27,000, तो 31,000 माइनस 27,000 किया तो ये निकला 4,000 का इंक्रीज़, ठीक है, उसकी वैल्यू चेंज हुई है। तो Machinery इंक्रीज़ हुई है बाय 3,000, 3,000 के साथ, तो 3,000 डाल दीजिए Machinery का, तो टोटल रिवैल्यूएशन में आ जाएगा 12,000। ओके, और नरेशन आ जाएगी being revaluation of assets made. Next journal entry हम डाल लेते हैं, Provision is decrease to 500, तो Provision डिक्रीज़ हो रही है, फ़ायदा हो रहा है, तो डिक्रीज़ की Provision हम रिवैल्यूएशन की क्रेडिट साइड डालते हैं, तो जर्नल एंट्री क्या बन जाएगी, Provision for doubtful debt account debit to revaluation account. पहले Balance Sheet में Provision हमें दी हुई है 2000 की, अब हो गई है 5000 कम हो, 500 कम होके, तो हमारा आ, कितने का फ़ायदा हुआ, 1500 का। तो डाल दीजिए डेबिट साइड और क्रेडिट साइड दोनों साइड, और नरेशन आ जाएगी being amount of provision decreased. और लास्ट में हमारी आइटम एक रह गई है, Wages unrecorded are 1500। Okay, तो unrecorded Wages हैं, इसका मतलब कि उसकी कैश पेमेंट नहीं हुई है और हमसे रह गए हैं। आपको जब भी कोई unrecorded एक्सपेंस दिया जाए तो आप उसे आउटस्टैंडिंग ही ट्रीट करोगे, बिकॉज अगर कैश होता तो फिर कैश अकाउंट के ज़रिए उसका, अ, सिंक हो जाना था बुक्स में, लेकिन अब कैश नहीं था तो रह गया, तो पता नहीं चला एक्चुअल Wages अमाउंट कितना था। इसलिए आपने unrecorded एक्सपेंसेस को आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस मान के ही ट्रीटमेंट करना है। ओके।
तो इसकी जनरल एंट्री क्या बन जाएगी, revaluation account debit to wages due account, कितना 1500, 1500। ओके, नरेशन आ जाएगी being unrecorded wages recorded in the books now. अब आप जब Revaluation Account बना लोगे तो आपका वहाँ प्रॉफिट आएगा। मैं वैसे कैलकुलेटर पे यहाँ पर ही निकाल देता हूँ। रीवैल्यूएशन का हमारा क्रेडिट का टोटल आ जाएगा 12,000 प्लस 1,500, तो ये बना 13,500, और डेबिट है हमारे पास 1,500, माइनस किया तो प्रॉफिट कितना आया 12,000। ओके, तो प्रॉफिट को हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे कैपिटल अकाउंट को, तो क्या उसकी जनरल एंट्री आ जाएगी, revaluation account debit to R capital account to S capital account to T capital account. Okay, अब जो ओल्ड प्रॉफिट शेयर ratio में हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, 12,000 प्रॉफिट है, प्रॉफिट शेयर ratio में दी हुई है three is to two is to one, तो कर दीजिए। आर का निकल जाएगा 12,000 मल्टीप्लाई बाय 3 डिवाइडेड बाय 6 किया तो 6,000, एस का निकल जाएगा 12,000 मल्टीप्लाई बाय 2 डिवाइडेड बाय 6 किया तो 4,000, और टी का निकल जाएगा 12,000 मल्टीप्लाई बाय 1 डिवाइडेड बाय 6 2,000। ओके, अब क्वेश्चन में हमारे पास यहाँ पर लिखा भी है partner decide not to close the general reserve account. अब जनरल रिजर्व अकाउंट क्लोज नहीं करना है, Partner डिसाइड किया है, तो हम गेनिंग Partner से पैसे लेकर सेक्रीफाइसिंग Partner को दे देंगे। उसके लिए हमें कैलकुलेट करनी पड़ेगी सेक्रीफाइस और गेनिंग ratio। तो चलिए पहले वर्किंग नोट प्रिपेयर कर लेते हैं। लिखिए कैलकुलेशन ऑफ सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग ratio। फार्मूला आ जाएगा old ratio minus new ratio। सबसे पहले आर का कैलकुलेट कर लेते हैं। आर का ओल्ड शेयर है हमारे पास थ्री बाय सिक्स और न्यू शेयर है टू बाय फाइव। मल्टीप्लाई किया सिक्स मल्टीप्लाई फाइव किया थर्टी एलसीएम आया, और थ्री मल्टीप्लाई बाय फाइव किया तो फिफ्टीन आ गया, टू मल्टीप्लाई बाय सिक्स किया तो ट्वेल्व आ गया। ठीक है, एलसीएम लेके मल्टीप्लिकेशन आती है ना करनी, ऐसे करते हैं। ओके, माइनस किया तो ये निकला थ्री बाय थर्टीन। ओके, थर्टी, तो ये पॉजिटिव आया है थ्री बाई थर्टी, तो ये क्या निकला सेक्रीफाइस। ओके, ऐसे ही आर का कैलकुलेट कर लेते हैं। आर का ओल्ड शेयर है टू बाई सिक्स, न्यू है टू बाई फाइव, तो इसका भी एलसीएम लिया थर्टी और मल्टीप्लिकेशन करके टेन माइनस ट्वेल्व आ गया, तो ये निकला माइनस टू बाई थर्टी, तो ये माइनस में आया तो ये क्या हो गया गेन। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास टी का वन बाई सिक्स ओल्ड शेयर है और न्यू शेयर है वन बाई फाइव, एलसीएम ले लिया थर्टी, फाइव माइनस वन हो गया, तो ये निकला हमारा माइनस में वन बाई थर्टी, तो ये भी क्या निकला गेन। ओके।
S and T कर रहे हैं गेन और आर कर रहा है सेक्रीफाइस, तो जनरल एंट्री रिकॉर्ड कर लीजिए। लिखिए S capital account debit, T's capital account debit to R's capital account. Okay, तो जनरल रिजर्व का अमाउंट हमें दिया हुआ 30,000, सेक्रीफाइस शेयर है थ्री बाई थर्टी, तो ये अमाउंट निकला हमारा 3,000 टी आर का। एस का निकल जाएगा 30,000 मल्टीप्लाई बाय टू बाई थर्टी, तो ये निकला 2,000। टी का निकल जाएगा 30,000 मल्टीप्लाई वन बाई थर्टी, 1,000। ओके, नरेशन आ जाएगी being adjustment of general reserves made as per, uh, gaining और सेक्रीफाइसिंग ratio. ओके, चलिए अब फटाफट से Revaluation Account प्रिपेयर कर लेते हैं। सबसे पहली एंट्री हम Revaluation Account को ट्रांसफ़र करेंगे, क्रेडिट साइड आएगी उसकी Revaluation Account की, क्योंकि Revaluation Account को कर रहे हैं हम क्रेडिट। तो लिखिए by stock account 5,000, by investment account 4,000, by machinery account 3,000। Okay, next journal entry हमारे पास Provision for doubtful debt की, इसमें भी हम रिवैल्यूएशन को क्रेडिट कर रहे हैं, तो Revaluation Account की क्रेडिट साइड ऑपरेट करेंगे। तो लिखिए credit side by provision for doubtful debt account 1,500। Okay, और लास्ट है हमारे पास आउटस्टैंडिंग Wages की, जिसको हमने Wages ड्यू अकाउंट लिखा हुआ है, उसमें Revaluation Account हो रहा है डेबिट, तो डेबिट साइड ऑपरेट करेंगे। तो लिखिए टू Wages ड्यू अकाउंट कितना 1500। ओके, अब हम इसकी कर लेते हैं बैलेंसिंग। डेबिट का टोटल है 1500, क्रेडिट का टोटल है 13,500। ओके, तो प्रॉफिट कितना निकला 12,000। तो लिखिए to profit transfer to R capital account, to S capital account, to T capital account. जैसे हमने जनरल एंट्री में अमाउंट निकाला है वही यहाँ पर आ जाएगा 6,000 आर का, एस का आ जाएगा 4,000 एंड टी का 2,000। ओके, तो चलिए अब हम प्रिपेयर कर लेते हैं Balance Sheet, बिकॉज हमें कैपिटल अकाउंट बनाने को नहीं बोला है। कैपिटल अकाउंट हम ऐसे ही टोटल लगा लेंगे कैलकुलेटर पर। तो Balance Sheet प्रिपेयर कर लेते हैं। अ, कैलकु-, कैपिटल अकाउंट में कुछ ज़्यादा कैलकुलेशन है भी नहीं। ओके, तो लिखिए Liability साइड सबसे पहले capital R S and T की ओपनिंग कैपिटल है हमारे पास 50,000, 40,000 एंड 20,000, ऐसे ही लिख लीजिए। और उसमें ऐड कर दीजिए जो हमने जर्नल एंट्री एक डाली है, क्रेडिट किया हुआ है ना, क्रेडिट जब कैपिटल होती है तो कैपिटल बढ़ती है, ऐड होता है, ठीक है। आर का 6,000 है प्रॉफिट का शेयर, एस का 4,000 है, टी का 2,000 है, सेम ही हम ऐड कर देंगे, ठीक है, 6,000, 4,000 एंड 2,000। और लास्ट एक जनरल एंट्री है जिसमें हमने एडजस्टमेंट डाली हुई है, एस टी को किया हुआ है डेबिट और आर को किया हुआ है क्रेडिट, तो आर की कैपिटल हो जाएगी प्लस, S and T की हो जाएगी माइनस। ओके, तो लिख दीजिए आर के कैपिटल में प्लस कर दीजिए 3000, एस की कैपिटल में से माइनस कर दीजिए 2000 और टी की कैपिटल में माइनस कर दीजिए 1000। आपके नेट कैपिटल का क्लोजिंग बैलेंस जो कैपिटल अकाउंट से निकलना था वो निकला है 59,000, 42,000, 21,000। ओके, उसके बाद हम जर्नल रिजर्व रिकॉर्ड कर देते हैं बुक्स में 30,000 के, क्रेडिटर 25,000 के हैं और आउटस्टैंडिंग Wages हमारे पहले थे 5,000, अब बढ़ गए हैं 1,500 के साथ। एक जनरल एंट्री डाली थी ना, Wages ड्यू लिखा हुआ है उसमें, आप आउटस्टैंडिंग Wages भी लिख सकते हो, ठीक है। तो ये टोटल हो गया 6,500। ओके, तो चलिए अब हम बना लेते हैं asset side. Cash at bank हमें दिया हुआ है 25,000, कोई पेमेंट वगैरह कुछ नहीं किया तो सीधा ऐसे ही आ जाएगा। उसके बाद हमें दिया हुआ है स्टॉक 25,000 का, उसमें ऐड कर दीजिए जो इंक्रीज़ हुआ है हमारा 5,000 का, ठीक है, जिसके साथ हमने स्टॉक को डेबिट किया है ना, डेबिट किया है स्टॉक को तो स्टॉक हो जाएगा प्लस, कितना हो जाएगा 30,000। ओके, और नेक्स्ट है हमारे पास डेटर 25,000 के, उसमें से Provision लेस करेंगे ओनली 500, क्योंकि न्यू Provision है 500 की, 1500 का हमने गेन डाल लिया है, तो ये हमारा डेटर नेट आ जाएंगे 24,500। ओके, उसके बाद हमारी इन्वेस्टमेंट 27,000 का हमें बैलेंस दिया हुआ है और हमने इंक्रीज डाला है इसका 4,000 का, तो ऐड कर दीजिए 4,000 27,000 में, तो इन्वेस्टमेंट का बैलेंस Balance Sheet में आ जाएगा 31,000। ओके, लास्ट है हमारे पास Machinery 70,000 प्लस 3,000 जो इंक्रीज हमें दिया था ना उसको ऐड कर दीजिए, तो टोटल आ जाएगी हमारे Machinery 73,000। ओके, तो चलिए अब Balance Sheet का liability side and asset side दोनों साइड का टोटल लगा लेते हैं। अगर दोनों साइड का टोटल इक्वल आ जाता है तो आपका क्वेश्चन हो गया ठीक। ओके, तो लायबिलिटी साइड का टोटल आया हमारे पास 1,83,500 और एसेट साइड का टोटल आया हमारे पास 1,83,500। तो ये हमारी Balance Sheet हो गया टैली, क्वेश्चन हो गया है कंप्लीट।
नेक्स्ट इलस्ट्रेशन है हमारे पास illustration number 20, revaluation account is not open and reconstitution of balance sheet prepared. अब इसमें कॉन्सेप्ट है कि Revaluation Account हमने नहीं बनाना है, उसका मतलब क्या है, एसेट्स अपनी ही वैल्यू में रहेंगे, उनकी वैल्यूज़ हमने चेंज नहीं करनी है लायबिलिटी एंड एसेट्स की। ओके, उसकी एक जस्ट एडजस्टमेंट एंट्री डालनी पड़ेगी हमें। तो चलिए देखते हैं कैसे करना है। पहले इलस्ट्रेशन रीड आउट करते हैं, क्या लिखा है, A B C are partner in three is to two is to one ratio, their Balance sheet as on 31st March 2023 was as under. Balance sheet हमें गिवन है और Balance Sheet में आपके पास रिजर्व भी है, वर्कमैन कंपनसेशन फंड भी है, दो चीज़ें हैं जो डिवाइड होने वाली हैं। ओके, आगे लिखा हुआ हमारे पास from 1 April 2023 partner decide to change the profit ratio as follow. A का है टू बाय फाइव, बी का है टू बाय फाइव, सी का है वन बाय फाइव। ठीक है, the following decision are taken. Goodwill of the firm should be valued at 20,000, creditor of 5,000 give up their claim, building should be valued at 90% of book value and machinery to be depreciated by 5%. Reserve and workman compensation fund account are to be closed. Simple सी चार एडजस्टमेंट है, कोई ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड तो है नहीं है, तो चलिए कर लेंगे इसको। और लिखा क्या है देख लीजिए, pass entry in journal without opening revaluation account, prepare capital account and balance sheet. तो जब हम Revaluation Account ओपन नहीं करते तो हम क्या करते हैं, जो भी चेंजेस आती हैं एसेट्स एंड Liabilities की वैल्यूज़ में उसका हम टोटल लगा के नेट इफेक्ट निकालते हैं। जितना भी नेट इफेक्ट हमारा निकलता है उसका हम सेक्रीफाइस और गेनिंग के साथ एडजस्टमेंट एंट्री डाल देते हैं। ठीक है, तो उसके लिए हम प्रिपेयर कर लेते हैं अपना वर्किंग नोट पहले, तो उससे आपको पता चल जाएगा कैसे निकालना नेट इफेक्ट। आप गुडविल की अलग से एंट्री भी डाल सकते हो और नेट इफेक्ट में ही इंक्लूड करना है तो नेट इफेक्ट में ही इंक्लूड कर सकते हो, क्योंकि गुडविल भी आपने बुक्स में रेज तो करनी नहीं है, एडजस्टमेंट एंट्री ही डालनी है, तो बाकी की भी एडजस्टमेंट करनी है, तो एक ही एंट्री में सारा कुछ एडजस्ट कर देते हैं। ओके, तो चलिए वर्किंग नोट प्रिपेयर करते हैं और सबसे पहले हम कैलकुलेट करेंगे अपनी गेनिंग और सेक्रीफाइसिंग ratio. तो क्या फार्मूला होता है उसका, old share minus new share, और सबसे पहले निकालते हैं एज गेन या फिर सेक्रीफाइस। ए का ओल्ड शेयर है हमारे पास थ्री बाई सिक्स और न्यू है टू बाई फाइव। इसको मल्टीप्लाई किया, एलसीएम आया थर्टी और फाइव मल्टीप्लाई बाई थ्री किया फिफ्टीन, टू मल्टीप्लाई बाई सिक्स किया तो ट्वेल्व आ गया। ठीक है, तो ये हमारा निकला कितना, थ्री बाई थर्टी, पॉजिटिव है, इसका मतलब सेक्रीफाइस कर रहा है ये। ओके, सेम वे बी का कैलकुलेट कर लेते हैं। लिखिए बीज, अ, गेनिंग और sacrifice is equal to old share दिया हुआ है बी का हमारे पास टू बाई सिक्स और न्यू है टू बाई फाइव, माइनस किया आपस में तो एलसीएम ले लिया हमने थर्टी, ऊपर आगे टेन माइनस ट्वेल्व, तो ये निकला माइनस टू बाई थर्टी, तो माइनस में आया तो मीन्स ये क्या है, गेन है। ओके, तो चलिए सी का कैलकुलेट कर लेते हैं। लिखिए सीज गेन और sacrifice is equal to old share है हमारा वन बाई सिक्स, उसमें सब्ट्रैक्ट कर दीजिए न्यू शेयर वन बाई फाइव, एलसीएम आया थर्टी, फाइव माइनस सिक्स हो गया, तो ये भी निकला माइनस वन बाई थर्टी, तो माइनस में है तो ये भी क्या है, गेन। बी एंड सी कर रहे हैं गेन, ए कर रहा है सेक्रीफाइस। ओके, इसी ratio में हम एडजस्टमेंट एंट्री डाल देंगे।
तो चलिए अब हम कैलकुलेट कर लेते हैं net effect on account of revaluation. तो इसमें गुडविल इंक्लूड हो जाएगी हमारी, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व रिजर्व नहीं होंगे क्योंकि उसके अकाउंट हमने करने हैं क्लोज, ठीक है, उनका नेट इफेक्ट नहीं डालना, उनको क्लोज ही करना है, तो उनकी सेपरेट जनरल एंट्री डाल देंगे। तो नेट इफेक्ट में इंक्लूड कर लीजिए, पहले सबसे लिखिए गुडविल जो 20,000 है, उसमें से ऐड कर दीजिए 5,000 जो क्रेडिटर का फ़ायदा हुआ है, क्रेडिटर वो कर रहे हैं ना, क्लेम नहीं लेंगे वो, ठीक है। और थर्ड है हमारे पास बिल्डिंग की वैल्यू कम हुई है, 90% रह गई, 10% डेप्रिसिएशन आ, फिर ये सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, 80,000 माइनस का 10% किया तो ये 8,000, ओके। और Machinery डेप्रिशिएट करनी है 5% से, तो Machinery है हमारे पास 70,000, तो ये आ गया हमारा 5% करने के बाद 3,500। तो 20,000 प्लस 8,000 माइनस 8, तो चलिए अब इसका टोटल लगा देते हैं। 20,000 प्लस 5,000 किया 25,000, उसमें सब्ट्रैक्ट कर दीजिए 8,000 है 3,500, तो नेट निकला जो प्रॉफिट ऑन रिवैल्यूएशन हमारा 13,500, ओके। अब 13,500 का सैक्रिफाइस जो ए ने किया है उसको मिल जाएगा और बी सी देंगे अपनी गेनिंग ratio में। आप गेनिंग ratio भी ले सकते हो या फिर गेन्ड शेयर भी ले सकते हो। तो जनरल एंट्री क्या बन जाएगी इसकी, gaining partners capital account debit to sacrificing partners capital account. तो लिखिए general entry, B is capital account debit, C is capital account debit to A is capital account. 13,500 निकला है हमारा प्रॉफिट, उसको मल्टीप्लाई कीजिए ए के सेक्रीफाइस के साथ 3/30, तो ये निकला 1350, ओके। और बीज कैपिटल हमारा निकल जाएगा 13,500 मल्टीप्लाई बाय 2/30, इसका गेन शेयर जितना है ये निकला 900। सी का गेन शेयर भी कैलकुलेट कर लेते हैं, 13,500 मल्टीप्लाई बाय 1/30, तो ये निकला 450, ओके। तो ये हमारी एडजस्टमेंट एंट्री रिकॉर्ड हो गया है। इसका नरेशन भी लिख देते हैं, being revaluation profit adjusted with the gaining and sacrificing ratio. तो चलिए आगे आगे हम reserve and workman compensation fund के अकाउंट्स को कर देते हैं क्लोज। तो वो कैसे होंगे, डेबिट होके और क्रेडिट हो जाएंगे हमारे कैपिटल अकाउंट। तो लिखिए general entry, reserve account debit, workman compensation fund account debit to A's capital account, to B's capital account, to C's capital account. अब क्लोज करने हैं तो ये हम करेंगे किस में, ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग ratio में। ठीक है, रिजर्व है हमारे पास 30,000 और वर्कमैन कंपनसेशन फंड है हमारे पास 15,000। क्लेम कोई नहीं है तो फुल अमाउंट ही डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा अमंग द Partner. टोटल आ जाए 45,000, तो ए का शेयर निकल जाएगा 45,000 मल्टीप्लाई बाय 3 डिवाइडेड बाय 6 किया तो ये निकला 22,500। ऐसे ही बी का कैलकुलेट कर लीजिए, 45,000 मल्टीप्लाई बाय 2 डिवाइडेड बाय 6 किया तो ये निकला 15,000 और सी का आ जाएगा 45,000 मल्टीप्लाई 1 डिवाइडेड बाय 6, ये निकला 7,500। ओके, नरेशन आ जाएगी being reserve distributed in old ratio. तो इसमें दो ही जनरल एंट्री आएंगी। उसके बाद हम प्रिपेयर कर लेते हैं partners कैपिटल अकाउंट। फॉर्मेट ड्रॉ कर लीजिए और सबसे पहले लिखेंगे credit side by balance brought down जो हमारे पास Balance Sheet में गिवन है। ए का है 60,000, बी का है 40,000 एंड सी का है 40,000। अब नेट इफेक्ट की जनरल एंट्री हमने डाली है, पहले उसमें हमने बी सी के कैपिटल को किया है डेबिट, ए के कैपिटल को किया है क्रेडिट। तो लिखिए फिर ए की साइड कैसे लिखेंगे, by B is capital 900, by C is capital 450 और डेबिट साइड आ जाएगा टू ए इज कैपिटल, बी के कॉलम में आ जाएगा 900, सी के कॉलम में आ जाएगा 450। ओके, अब नेक्स्ट है हमारे पास रिजर्व हमने जो डिस्ट्रीब्यूट किए हैं, तो आप लिखिए बाय रिजर्व्स अकाउंट, ये हमारा 30,000 का, तो इसको भी डिवाइड कर देंगे ओल्ड रेशो में, अलग से लिखना है तो ये आ जाएगा 15,000 ए का, बी का आ जाएगा 10,000, सी का 5,000। ओके, और दूसरा हमने डिस्ट्रीब्यूट किया वर्कमैन कंपनसेशन फंड अकाउंट, ये है 15,000 का, तो ये आ जाएगा ए का 7,500 और बी का आ जाएगा 5,000 और सी का आ जाएगा 2,500। ओके, बस यही है हमारा कैपिटल अकाउंट। अब हम इसकी कर लेते हैं बैलेंसिंग। ए का डेबिट साइड है 0 और क्रेडिट साइड का टोटल है हमारे पास 83,850, तो दोनों साइड ये लिख लीजिए और बैलेंस भी हमारा सेम निकल जाएगा क्योंकि डेबिट तो कुछ सब्ट्रैक्ट करना ही नहीं है। तो लिखिए टू बैलेंस कैरी डाउन कितना आया 83,850। नेक्स्ट बी का डेबिट साइड का टोटल है 900 और क्रेडिट साइड का टोटल है हमारे पास 55,000, तो बैलेंस इसका निकला हमारे पास 54,100। ओके, सेम वे सी है हमारे पास, सी का डेबिट टोटल है 450 और क्रेडिट का टोटल है हमारे पास 47,500, तो बैलेंस निकला हमारा 47,050। ओके।
तो ये हमारा बन गया कैपिटल अकाउंट। अब हम प्रिपेयर करेंगे Balance Sheet. अब Balance Sheet में एसेट साइड तो कुछ भी चेंज नहीं होने वाला, लेकिन लायबिलिटी साइड चेंजेस आएंगी। क्या reserve and workman compensation fund के अकाउंट हो गए क्लोज और कैपिटल के बैलेंस हो गए चेंज। ओके, देखिए लायबिलिटी साइड सबसे पहले कैपिटल लिख लीजिए, जो हमने क्लोजिंग बैलेंस अभी भी कैलकुलेट किया है वो लिखेंगे। ए बी सी का, ए का है 83,850 और बी का है 54,100, सी का है 47,050। ओके, उसके बाद है हमारे पास क्रेडिटर 45,000 के, तो वो लिख दीजिए क्रेडिटर 45,000, और कुछ भी नहीं आएगा Balance Sheet में। ओके, अब इसमें क्रेडिटर का क्लेम था ना 5,000 की, वो बोले थे नहीं लेने हैं, लेकिन हमने क्या Revaluation Account का क्रिएशन नहीं किया है, तो कोई भी एडजस्टमेंट हम Balance Sheet में नहीं करेंगे। जो Balance Sheet की फिगर है वो एज इट इज़ ही रह जाएंगी। Just workman compensation and reserve account को हमने क्लोज किया है, इसलिए उनको, आ, नहीं लिखेंगे दोबारा क्योंकि वो अकाउंट हो गए क्लोज। ओके, तो asset side ditto copy paste कर दीजिए। सबसे पहले हमारे पास बिल्डिंग 80,000, Machinery है 70,000, फर्नीचर है 30,000, Stock है 20,000, डेटर है 20,000, माइनस कर दीजिए उसमें प्रीमेच्योर 2,000, तो नेट है 18,000 और लास्ट में कैश एट बैंक 12,000। ओके, कुछ भी चेंज नहीं हुआ, जो Balance Sheet आपको क्वेश्चन में गिवन है डिट्टो ही सारे एसेट्स हमारे आ जाएंगे। तो चलिए इसका टोटल लगा लीजिए। टोटल भी आपका चेंज नहीं होगा बिकॉज आपने अमाउंट ही कोई नहीं चेंज किया, सेम ही टोटल आएगा जो आपका क्वेश्चन में है। तो हाँ, Balance Sheet के लायबिलिटी साइड का टोटल कितना है 2,30,000 और एसेट साइड का टोटल भी है 2,30,000। ओके, तो ये हुआ हमारा क्वेश्चन कंप्लीट। चलिए नेक्स्ट इलस्ट्रेशन करते हैं, Illustration number 21, revaluation account is not open. क्या लिखा है इलस्ट्रेशन में? X Y Z are partner sharing profit in two is to two is to one ratio. Their balance sheet on 31st March 2016 was as follow. और Balance Sheet दी हुई है, लिखा है from 1st April 2016 the partner decide to share the future profit in ratio of one is to two is to three. For this purpose, it was agreed that goodwill of the firm valued, uh, 30,000, creditor 1,500 were not paid, uh, land should be revalued 50,000, building should be depreciated by 6%. You are required to pass necessary journal entry to give effect to above, uh, stated, um, stated amount agreements without opening revaluation account. Prepare capital account of partners, prepare the balance sheet of reconstitution firm. Same 21 की तरह ही है, इसमें भी आपने Revaluation Account ओपन नहीं करना है और partners capital and Balance Sheet prepare करनी है। तो चलिए फिर फटाफट से हम पहले इसका वर्किंग नोट प्रिपेयर कर लेते हैं और कैलकुलेट करते हैं सैक्रिफाइस और गेनिंग ratio of partners. उसके बाद हम कैलकुलेट करेंगे नेट इफेक्ट। ओके, तो लिखिए सबसे पहले कैलकुलेशंस ऑफ सैक्रिफाइस और gaining ratio of each partner. Formula क्या होता है? Old share minus new share. तो सबसे पहले हम कैलकुलेट करेंगे x का सैक्रिफाइस और गेन इज इक्वल टू आ जाएगा ओल्ड शेयर है उसका हमारे पास टू बाय फाइव माइनस करेंगे न्यू शेयर उसका वन बाय सिक्स। तो एलसीएम आ गया हमारा थर्टी, टू मल्टीप्लाई सिक्स किया तो ट्वेल्व आ गया, वन मल्टीप्लाई फाइव किया तो फाइव आया, तो ये निकला हमारा माइनस सेवन बाय थर्टी। तो सेवन बाय थर्टी पॉजिटिव फिगर आई है, तो ये हमारा क्या है, सैक्रिफाइस। आपकी बुक में माइनस सेवन बाय थर्टी लिखा हुआ है, वो बाय मिस्टेक लिखा गया है, लेकिन ट्वेल्व माइनस आप फाइव करोगे तो आपका पॉजिटिव सेवन ही आएगा। ठीक है, सेवन बाय थर्टी है जी। नेक्स्ट हम वाई का सैक्रिफाइस और गेन कैलकुलेट कर लेते हैं। वाई का ओल्ड शेयर है टू बाय फाइव, उसमें से सब्ट्रैक्ट कर दीजिए न्यू शेयर टू बाय सिक्स, तो एलसीएम आ गया हमारा थर्टी, टू मल्टीप्लाई बाय सिक्स किया तो ट्वेल्व आ गया, टू मल्टीप्लाई फाइव किया तो टेन आया, ट्वेल्व माइनस टेन किया तो ये आया टू, पॉजिटिव फिगर है, ये भी आपकी बुक में गलत लिखा हुआ है, माइनस में लिखा हुआ है, तो लिखिए टू बाय थर्टी, तो पॉजिटिव है, तो ये भी क्या है, सैक्रिफाइस ही है। ओके, लास्ट में हमारा Z का सैक्रिफाइस और गेन निकाल लेते हैं और ये आ जाएगा ओल्ड शेयर है Z का हमारे पास वन बाय फाइव और न्यू शेयर है थ्री बाय सिक्स, माइनस किया आपस में, एलसीएम आया हमारा थर्टी, तो सिक्स मल्टीप्लाई वन किया तो सिक्स आया और, अ, थ्री मल्टीप्लाई फाइव किया तो ये आया हमारा कितना फिफ्टीन, सिक्स माइनस फिफ्टीन किया तो ये निकला माइनस नाइन बाय थर्टी, तो माइनस की फिगर है, ये है हमारा गेन। ओके, तो Z कर रहा है हमारा गेन और X एंड Y कर रहे हैं सैक्रिफाइस। तो चलिए अब हम कैलकुलेट कर लेते हैं net effect of adjustment to be made. अब इस क्वेश्चन में आपको जनरल रिजर्व के बारे में नहीं लिखा कि क्लोज करना है या फिर ओनली एडजस्ट करना है, तो अगर क्वेश्चन साइलेंट हो तो हम क्या करते हैं, रिजर्व को डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं among the partner in old profit sharing ratio. तो चलिए सबसे पहले करते हैं गुडविल। गुडविल हमारे पास थर्टी थाउजेंड और नेक्स्ट हमें दिया हुआ है क्रेडिटर जो हमने पे नहीं करने हैं, तो ये भी ऐड होगा, तो लिखिए add creditor not to paid one thousand five hundred. उसके बाद लैंड की वैल्यू फिफ्टी थाउजेंड हुई है, बुक्स में हमारे पास फोर्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो ये भी इंक्रीज हुआ, इसको भी ऐड कर देंगे। तो ऐड कीजिए
लैंड इंक्रीज्ड वैल्यू कितनी, 50,000 माइनस 42,500, तो ये निकला 7,500। और नेक्स्ट दिया हुआ है building should be depreciated by 6%, तो बिल्डिंग डेप्रिशिएट करनी है, बिल्डिंग फिर माइनस कर देंगे डेप्रिसिएशन ऑफ बिल्डिंग कितना है ये, बिल्डिंग है हमारे पास 25,000, उसका हमने कर लिया 6%, तो ये निकला 1,500। ओके, इन सब का टोटल लगा देंगे तो हमारे पास निकल जाएगा नेट इफेक्ट ऑफ एडजस्टमेंट कितना, 37,500। तो इसको हम जनरल एंट्री में रिकॉर्ड करते हैं, ओनली कितना, सेक्रीफाइस शेयर। तो चलिए क्वेश्चन में जर्नल का फॉर्मेट ड्रॉ कर लीजिए और सबसे पहले एंट्री डालेंगे हम gaining partner to sacrificing partner. Gaining है हमारा जेड और सेक्रीफाइसिंग एक्स एंड वाई है। तो लिखिए जनरल एंट्री, जेड से capital account debit to X capital account to Y से कैपिटल अकाउंट। जेड का कैपिटल अकाउंट हमारा बैलेंस आ जाएगा 37,500 मल्टीप्लाई बाय 9 डिवाइडेड बाय 30, जितना उसने गेन किया है, तो ये निकला 11,250। नेक्स्ट एक्स का कैपिटल निकल जाएगा 37,500 मल्टीप्लाई बाय 7 बाय 30, तो ये निकला 8,750। सेम वे वाई का कैलकुलेट कर लीजिए, 37,500 मल्टीप्लाई बाय 2 बाय 30, जितना उसने सेक्रीफाइस किया, ये निकला 2,500। ओके, और नरेशन आ जाएगी हमारी being adjustment made on account of change in profit sharing ratio. तो चलिए सेकंड जनरल एंट्री भी डाल देते हैं जनरल रिजर्व की। तो लिखिए general reserve account debit to X capital account to Y capital account to Z capital account. ये हम ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग ratio में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे among the partners. Okay, general reserve दिया हुआ है हमारे पास 25,000, एक्स का शेयर निकला 25,000 मल्टीप्लाई बाय 2 डिवाइडेड बाय 5 किया तो 10,000, वाई का आ जाएगा 25,000 मल्टीप्लाई बाय 2 डिवाइडेड बाय 5 किया तो ये भी 10,000, और जेड का आ जाएगा 25,000 मल्टीप्लाई बाय 1 बाय 5 तो ये निकला 5,000। आपकी बुक में यहाँ पर 2 बाय 5 लिखा हुआ है, ये बाय मिस्टेक रह गया है, आप इसे 1 बाय 5 कर लीजिए जहाँ पर। ओके, क्योंकि हमें जो ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग ratio दी हुई है वो दी हुई है two is to two is to one. Okay, और नरेशन आ जाएगी इसकी being reserve distributed on change in profit sharing ratio. तो चलिए फटाफट से बना लेते हैं partners capital account. Partners capital account में सबसे पहले क्रेडिट साइड डालेंगे हम by balance brought down. X का है 75,000, वाई का है 80,000 और जेड का है 85,000।
ठीक है, अब उसमें हम डाल देंगे जो हमने एडजस्टमेंट एंट्री डाली है, by Z capital account X and Y को मिल रहा है 8,750 और 2,500, तो ये तो क्रेडिट हो गया। और जेड में से कर देंगे हम दोनों के डेबिट, तो लिखिए to X capital 8,750, to Y capital 2,500। Okay, next हम रिकॉर्ड कर देते हैं by general reserve. General reserve हमने दिया 10,000 एक्स को, 10,000 वाई को, जेड को दिया है 5,000। ओके, और कुछ भी नहीं है। अब हम इसकी करेंगे बैलेंसिंग, तो एक्स का डेबिट का टोटल है 0, क्रेडिट का टोटल आया हमारे पास 93,750, तो यही हमारा निकल जाएगा बैलेंस। तो लिखिए to balance carry down 93,750। Next हमारे पास वाई में भी डेबिट का कोई अमाउंट नहीं है, तो क्रेडिट का टोटल आ जाएगा हमारे पास 92,500। तो बैलेंस लिख दीजिए कितना आ गया balance carry down 92,500। Okay, next है हमारे पास जेड। जेड का हमारे पास डेबिट का टोटल आया 11,250 और क्रेडिट का टोटल आया 90,000। सब्ट्रैक्ट करने का इसका बैलेंस जो निकला है वो निकला है 78,750। ओके, तो ये बन गया हमारा Partners कैपिटल अकाउंट। अब Balance Sheet प्रिपेयर कर लेते हैं ऑफ रिकंस्ट्रक्शन फर्म। तो कुछ भी इसमें चेंज नहीं होगा, जस्ट कैपिटल के बैलेंस चेंज करेंगे और एक जनरल रिजर्व को क्लोज कर देंगे, बाकी सारी Balance Sheet सेम रहेगी, लायबिलिटी भी और एसेट्स भी। तो चलिए जैसे Balance Sheet है वैसे डिटो लिख देते हैं। बिल्स पेएबल है हमारे पास 60,000, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस है 12,500, सन्ड्री क्रेडिटर है 15,000। उसके बाद जनरल रिजर्व जो है वो नहीं लिखेंगे, फिर लिखेंगे हम कैपिटल। कैपिटल के बैलेंस जो हमने कैलकुलेट की है Partners कैपिटल अकाउंट में वो लिखेंगे। एक्स वाई जेड के कितना है, एक्स का है 93,750 और वाई का है 92,500 और जेड का है 78,750। ओके, तो टोटल आया हमारा कैपिटल का 2,65,000। सेम वे हम एसेट साइड पर पे कर लेते हैं। एसेट साइड भी डिट्टो कॉपी पेस्ट होना है जो क्वेश्चन में दिया है आपके पास। Cash in hand 52,500, cash at bank आ जाएगा 1 लाख, क्लोजिंग स्टॉक आ जाएगा 20,000 और सन्ड्री डेटर्स आ जाएंगे हमारे 62,500 और प्लांट मशीन आ जाएगी 50,000, बिल्डिंग आ जाएगी 20,000 और लैंड आ जाएगी 42,500। कोई भी रीवैल्यूएशन रिकॉर्ड नहीं करनी है बिकॉज हमने Revaluation Account ओपन किया ही नहीं है, जस्ट एडजस्टमेंट की है थ्रू कैपिटल अकाउंट। तो टोटल लगा लेते हैं, टोटल आ जाएगा हमारा इसके बाद लायबिलिटी साइड का टोटल आया 3,52,500 और एसेट साइड का टोटल भी है 3,52,500, दोनों ही सेम है। तो ये हमारा क्वेश्चन हो गया कंप्लीट। ओके।
नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है हमारा एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल का, जो नॉट इन सिलेबस लिखा है, आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन छोटा सा कॉन्सेप्ट है, मैं आपको करवा देता हूँ, आपको थोड़ी हेल्प हो जाएगी, अंडरस्टैंडिंग आ जाएगी आगे जाके, ठीक है। तो चलिए क्या है illustration number 22, adjustment of capital. X Y Z are partner in the firm sharing a three is to two is to one ratio. Their capital after making adjustment for profit, reserve and surplus are were X 45,000, Y 15,000 and Z 10,000. The new profit sharing ratio is five is to three is to two. It was decided to have a capital in new ratio and any adjustment is to be made in cash. Record adjustment journal entry. अब क्या है क्वेश्चन में, आपको एडजस्टेड कैपिटल गिवन है, मींस ओपनिंग कैपिटल, उसके बाद जो आप गुडविल की एडजस्टमेंट करते हो, रीवैल्यूएशन की, रिजर्व वगैरह, सरप्लस जो भी डिस्ट्रीब्यूट करने के बाद आपके पास एडजस्टमेंट कैपिटल आपको गिवन है क्वेश्चन में, ठीक है। और वो उसने बोला है कि जो भी कैपिटल है फर्म की, अब टोटल एडजस्टेड कैपिटल, उसको उसने न्यू प्रॉफिट शेयर ratio में डिस्ट्रीब्यूट करना है, ठीक है। सा-, सभी partners की capital according to share of profit ही रहेगी। तो जो भी रिक्वायरमेंट होगी वो उसका कैश हम पे करेंगे या फिर कैश रिसीव करेंगे Partner से, ठीक है। तो वो कैसे करना है तो चलिए आपको समझा देता हूँ। सबसे पहले प्रिपेयर कीजिए वर्किंग कैप नोट, और जिसमें हम कैलकुलेट करेंगे सबसे पहले total capital of the firm. Total capital कैसे कैलकुलेट होगी? Total of all adjusted capital is equal to total capital of firm, ठीक है। तो एक्स का है 45,000 और वाई का है 15,000, प्लस कर दीजिए जेड का है 10,000, तीनों को प्लस किया तो हमारे पास टोटल कैपिटल ऑफ फर्म निकली है 70,000। अब इस टोटल कैपिटल को हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे among the partner in new profit sharing ratio, तो वो हमारी निकल कर आएगी न्यू कैपिटल, ओके। तो x की न्यू कैपिटल कितनी आएगी, 70,000 मल्टीप्लाई बाय 5 डिवाइडेड बाय 10 कर दीजिए। न्यू प्रॉफिट शेयर ratio कितनी है हमारे पास, five is to three is to two है ना, ठीक है। तो ये निकला कितना, 35,000। एंड वाई की न्यू कैपिटल निकल जाएगी 70,000 मल्टीप्लाई बाय 3 डिवाइडेड बाय 10 किया तो जो 21,000 आ जाएगा। ऐसे ही z की कैपिटल कैलकुलेट कर लेते हैं तो वो आएगा 70,000 मल्टीप्लाई बाय 2 डिवाइडेड बाय 10 किया तो 14,000 आ जाएगा, ओके। अब हम कंपेयर कर लेते हैं हमारी एडजस्टेड कैपिटल को न्यू कैपिटल के साथ और देख लेते हैं कौन कौन से Partner कैश लेकर आएंगे और कौन कौन से Partner कैश देंगे और इन्वेस्ट करेंगे बिजनेस में, ओके। तो उसका फॉर्मूला हमारे पास क्या है, adjusted capital minus new capital. तो एक्स का
कैश विड्रॉल या फिर कैश इन्वेस्टेड अमाउंट कितना निकला, एडजस्टेड कैपिटल है 45,000 और न्यू कैपिटल है 35,000, तो ये आया पॉजिटिव में 10,000। न्यू कैपिटल जो है वो है कम और एडजस्टेड ज़्यादा थी, इसकी कैपिटल हमारे पास आ गई पॉजिटिव सरप्लस, ये सरप्लस में है, पॉजिटिव है तो सरप्लस होगा, ठीक है। इसको हम करेंगे रिफंड, ओके। इस, ये अपनी कैपिटल करवा लेगा विड्रॉल। सेम वे वाई का कैलकुलेट कर लेते हैं। वाई की एडजस्टेड कैपिटल है 15,000 और न्यू कैपिटल निकली है 21,000, तो ये है माइनस में 6,000, तो माइनस में आया ये आई डेफिशिएंसी, तो ये बिजनेस को पैसे देगा, मींस बिजनेस में और पैसे इन्वेस्ट करेगा, ओके। सेम वे वाई का कैलकुलेट कर लेते हैं, उसकी एडजस्टेड कैपिटल जो अकॉर्डिंग टू बुक है वो है 10,000 और टोटल कैपिटल के अकॉर्डिंग न्यू कैपिटल है उसकी 14,000, तो इसकी भी माइनस में 4,000 डेफिशिएंसी आई, ठीक है। तो ये भी इन्वेस्ट ही करेगा और पैसा बिजनेस में, ओके। चलिए इसकी जनरल एंट्री रिकॉर्ड कर लेते हैं। फॉर्मेट ड्रॉ कर लीजिए और लिखिए। सबसे पहले जो पैसे आएंगे बिजनेस में पहले वो रिकॉर्ड कर लेते हैं। Cash account debit to Y's capital to Z's capital. Capital introduce कर रहे हैं ना, वो जो प्लस वन की सबसे पहली एंट्री है वो है introduce of capital, cash to capital, वही एंट्री यहाँ पर डाली है क्योंकि जो नए वो पैसे लेकर आ रहे हैं, न्यू कैपिटल और लेकर आ रहे हैं। वाई लेकर आएगा 6,000 और जेड लेकर आएगा 4,000। टोटल कैश आया बिजनेस के पास 10,000, ओके। और नरेशन आ जाएगी being deficiency bought by Y and Z. और सेकंड जनरल एंट्री हमारी बन जाएगी X capital account debit to cash account, जो कैपिटल करवा रहा है विड्रॉल, तो उसकी कैपिटल हो जाएगी डेबिट, कम हो रही है वो, ठीक है, बुक्स में, और कैश बिजनेस पे कर रहा है तो बिजनेस से कैश जा रहा है कितना, 10,000, तो एक्स का 10,000 आया और कैश के सामने भी 10,000 आ जाएगा, ठीक है। नरेशन आ जाएगी being surplus capital refunded to X, okay. तो ये आपका क्वेश्चन हो गया कंप्लीट और चैप्टर भी कंप्लीट हो गया इलस्ट्रेशन का। कल हम करेंगे प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स। सारे टॉपिक हमने अच्छे तरीके से समझ लिए हैं, अब फटाफट से प्रैक्टिकल प्रॉब्लम भी ख़त्म कर देंगे और फिर शुरू करेंगे हम नया चैप्टर अपना, ओके।
टॉपिक का एंड हम करते हैं यहाँ पर। अगर कोई भी कंफ्यूजन है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, हम कमेंट में आपका रिप्लाई करेंगे, जितना जल्दी हो सके उतनी रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, कमेंट कीजिए और शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव के साथ जितना ज़्यादा हो सकता है। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। Thanks for watching, bye bye, good morning, good afternoon, good evening, good night. जब भी आप वीडियो को देख रहे हो, सत श्री अकाल।